हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। जैसा कि आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो SSC gd के आंसर की का, तो आज हम कट ऑफ के बारे में वीडियो लेकर आए हैं। कल हमने एक पोल डाला था जिसमें हमने आप लोगों को बोला था कि आप लोग अपने अपने जितने आप लोगों ने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं पेपर में, एग्जाम में, वो आप लोग हमें बताओ कि आप लोगों ने कितने से कितने के बीच में आप लोगों ने जो क्वेश्चन हैं वो अटेम्प्ट किए हैं, जिसके अकॉर्डिंग हम आप लोगों के लिए कट ऑफ निकाल सकें। तो बहुत सारे लोगों ने तो आप आप लोगों ने बहुत सारे लोगों ने उसमें हिस्सा भी लिया है, जिन्होंने हिस्सा नहीं लिया है वो जाके हिस्सा लें उसमें पोल में। तो कम्युनिटी में सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और कम्युनिटी में जाएं, वहाँ पर आप लोगों को पोल दिखेगा जिसमें आप लोगों को जितने जितने के बीच में आपने आपने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं वो वहाँ पर आप लोग वोट दे सकते हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो उसके अकॉर्डिंग जितने जितने लोगों ने एक दिन हो चुका है, जितने लोगों ने वहाँ पर पोल किया है, उसके अकॉर्डिंग मैं बताऊँ आप लोगों की जो कट ऑफ है वो कितनी रहने वाली है, इतनी कम रहने वाली है। आप लोग विश्वास नहीं करोगे कि इतनी कम आप लोगों की कट ऑफ यहाँ पे रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने थंबनेल देख लिया होगा, लाइव प्रूफ है। तो चलिए मैं बताऊं, आप लोगों ने यहाँ पर जो है ये हम हमारा जो है पोल डाला गया था इसमें, जिसमें कि अभी तक 146 लोगों ने वोट दे चुके हैं इस पे। तो जिन लोगों ने 55 और 60 के बीच में बता रहे हैं कि 55 और 60 के बीच में जिन्होंने अटेम्प्ट किए हैं वो 18% है। 60 से 65 के बीच में जिन्होंने अटेम्प्ट किए हैं वो 14% है। 65 से 75 के बीच में जिन लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं वो हैं 32% यानी 32%। और 75 से 80 के बीच में जिन्होंने अटेम्प्ट किए हैं वो हैं 21%। और 80 प्लस यानी 80 से एबव जिन्होंने अटेम्प्ट किए हैं वो हैं 14% यानी 14%। तो इसके अकॉर्डिंग मुझे कुछ कुछ यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर क्या होने वाला है। तो लगभग आपको भी समझ में आ रहा होगा किस तरीके से हमारी जो कट ऑफ है वो बनने वाली है। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि जो यहाँ पर जो दिखा रहे हैं ना 80 प्लस यानी कि जिन्होंने अठा अस्सी प्लस जो क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं वो ज़्यादातर, यानी कि मैं अपना एक लाइव उदाहरण आप लोगों को देना चाहूँगा कि मेरा एक जो रिलेटिव है वो मैंने उससे बोला कि नेगेटिव मार्किंग है वन फोर की, यानी जीरो पॉइंट टू फाइव की जो नेगेटिव मार्किंग है, अगर आप लोग चार क्वेश्चन गलत कर देते तो वहाँ पर आप लोगों का सही में से एक नंबर काट लिया जाएगा। तो अगर इस तरीके से अगर चार क्वेश्चन आप लोग सही यानी कि नहीं कर पाते यानी गलत कर देते हो तो आप लोगों के पाँच नंबर कट जाएंगे सीधा सीधा। समझ में आ रहा है? तो मैंने उससे बोला ये, लेकिन वो जो एग्जाम में जब एग्जाम दे के आया उसके बाद उसने बताया कि मैं कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आया, वो बोल रहा है हंड्रेड परसेंट यानी हंड्रेड क्वेश्चन में अटेम्प्ट करके आया हूँ। यानी आप लोग सोच सकते हो कि वो हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आया है, अगर उसके अस्सी क्वेश्चन भी सही चले जाते हैं और बीस क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो यहाँ पर ये बहुत कम प्रोबेबिलिटी है कि अस्सी क्वेश्चन उसके सही हो जाएं, बहुत कम प्रोबेबिलिटी है इसकी। यानी कि अगर सेवेंटी क्वेश्चन यानी सत्तर क्वेश्चन भी सही होते हैं और तीस क्वेश्चन यहाँ पे गलत हो जाते हैं तो यानी कि उसके नेगेटिव यानी कि पैंसठ के लगभग उसके नंबर आ पाएंगे।
समझ रहे हो? तो उस तरीके से मैं बता रहा हूँ आपका कि जो 80 प्लस वाले हैं इसमें से मैं बताऊँ 10 परसेंट लोगों ने, 14 परसेंट यहाँ पे दिखा रहा है कि कम से कम 10 परसेंट लोग ही 80 प्लस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाए होंगे बस रियलिटी में। बाकी जो लोग हैं वो ऐसे ही चले गए हैं क्वेश्चन अटेम्प्ट, क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि हंड्रेड जो पिछले बार जो पिछली बार जो हुआ था जिन्हें हंड्रेड परसेंट यानी कि हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आए थे, उन्हें पता नहीं था नेगेटिव मार्किंग है, फिर भी कुछ लोग करके आए हैं। तो यहाँ पर मैं दस परसेंट लेके चल रहा हूँ कि दस परसेंट लोगों ने एट्टी प्लस जो है अटैम्प्ट किए हैं। तो बाकी जो है अस्सी से नीचे नीचे हैं सब, ठीक है। तो जानी यानी कि जो हमारा जो यहाँ पे आंकड़ा बैठ रहा है वो यहाँ से यहाँ तक का, यानी कि अट्ठारह परसेंट, चौदह परसेंट और बत्तीस परसेंट, ठीक है। दिख रहा है आपको कि अठारह, चौदह और बत्तीस, यहाँ पर अठारह, चौदह और बत्तीस जो दिख रहा है यहीं पर आप लोगों की कट ऑफ जाने वाले है, यानी कि पचपन, पचपन से लेकर पैंसठ, यानी कि सत्तर तक, पचपन से लेके सत्तर के बीच में, यानी कि जो हमारी प्रोबेबिलिटी यहाँ पे निकल के आई है वो कितने के बीच में, यानी कि साठ परसेंट से साठ नंबर से ज़्यादा। अगर मैं आप लोगों की बताऊँ कि किस तरीके से आपको जो कट ऑफ है वो निकल के आएगी, देखिए कि जिन्होंने जनरल वाले, यानी कि यहाँ पे जो मैं रॉ मार्क बता रहा हूँ आप, आप लोगों के लिए, जो रॉ मार्क है जो SSC gd की भर्ती है उसमें पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर जगह हैं। नंबर अटेम्प्ट यानी किस कितने नंबर ऑफ अटेम्प्ट किए हैं इन्होंने, अगर जनरल कैटेगरी में है पैंसठ से सत्तर के बीच में ज़्यादातर लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं, पैंसठ से सत्तर के बीच में ज़्यादातर लोगों ने यहाँ पे अटेम्प्ट किए हैं। अगर मैं पाँच से छः क्वेश्चन अगर इन, इनके गलत मानूँ, इसमें से पाँच से छः क्वेश्चन अगर इन्होंने गलत किए हैं तो यानी कि इनके जो नंबर बनते हैं वो साठ से पैंसठ के बीच में बनते हैं जनरल वालों के, ठीक है। तो यानी कि जो कट ऑफ है यानी रॉ मार्क उनके कितने आ रहे हैं, यानी कि पैंसठ से सत्तर के बीच में अगर वो सही क्वेश्चन करके आ रहे हैं, पाँच छः क्वेश्चन गलत कर दे रहे हैं, तो यानी कि उसके जो नंबर बन रहे हैं वो साठ से पैंसठ के बीच में विदाउट normalisation बन रहे हैं, यानी रॉ मार्क हैं, normalisation जो होगा होगा, अभी इतन, इतने के बीच में उन्होंने अटेम्प्ट किया है। और दूसरी बात करें कि अगर ओबीसी में उन्होंने साठ से पैंसठ, ज़्यादातर लोगों ने साठ से पैंसठ के बीच में अटेम्प्ट किए हैं, तो उनके पचपन से लेकर साठ के बीच में अगर रॉ मार्क आ रहे हैं तो वो सेफ स्कोर है, यानी इतने के बीच में अगर उनके रॉ मार्क बन रहे हैं, अगर साठ से पैंसठ के बीच में अटेम्प्ट किया है और पचपन से साठ के बीच में उनके नंबर आ सकते हैं, यानी पाँच या छः नंबर लेस कर दें उसमें से, गलत हो जाते हैं पाँच से छः नंबर, तो यहाँ पर पचपन से साठ के बीच में ये ओबीसी वालों का जो कट ऑफ है। मैं बता रहा हूँ किस रीजन का बता रहा हूँ वो भी बता रहा हूँ मैं आप लोगों की यूपी के लिए, यूपी और जनरल एरिया के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि और जो अदर यानी बॉर्डर एरिया है, नक्सल एरिया है, उनके लिए तो और भी ज़्यादा कट ऑफ डाउन जाने वाली है। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो यहाँ पर जो ई डब्ल्यू एस है, ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ रहने वाली है वो ओ बी सी के बराबर या ओबीसी से थोड़ी कम रहने वाली है, ज़्यादा नहीं, थोड़ी बहुत कम रहने वाली है ओबीसी से, ठीक है। और एससी की बात करूं तो एससी की बात करूं तो यहाँ पे पचपन साठ, पचपन से साठ क्वेश्चन अगर एससी वाले करके आए हैं तो उसमें से पचास से पचपन जो नंबर है वो कट ऑफ जाने वाली है एससी की, पचास से पचपन, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कट ऑफ है वो रॉ मार्क ही बता रहा हूँ मैं। उसके बाद एसटी के, अगर एसटी में पच-, प-, पचास से लेके पचपन क्वेश्चन वो करके आए हैं तो पैंतालीस से पचास के बीच में एसटी की कट ऑफ यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है। आपकी समझ में आ रहा होगा किस तरीके से ज़्यादातर लोगों ने इतने ही अटैम्प्ट किए हैं जितना यहाँ पे हम दिखा रहे हैं। जनरल की साठ से पैंसठ अगर उनकी सही क्वेश्चन है तो वहाँ पर वो सेफ स्कोर है। ओबीसी पचपन से साठ, ईडब्ल्यूएस का भी इतना ही रहने वाला है, ओबीसी के बराबर है, ओबीसी से थोड़ा कम। एससी का पचास से पचपन के बीच में अगर क्वेश्चन सही है तो वो सेफ स्कोर है। और आप लोग फिजिकल की यहाँ पे तैयारी करना स्टो-, स्टार्ट करते हैं एसटी वाले पैंतालीस से पचास के बीच में, ठीक है। और फिजिकल के बारे में बताऊँ तो आप लोगों को फिजिकल की जो स्पेशल एक अलग वीडियो आने वाली है, उससे पहले अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पर पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में, पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में आप लोगों को कंप्लीट करना है मेल में, और फीमेल में यानी सोलह सौ मीटर साढ़े आठ मिनट में यहाँ पे कंप्लीट करना है। ये लद्दाख को छोड़कर जितने भी लद्दाख रीजन है उसको छोड़कर जितने भी अदर स्टेट है वहाँ के कैंडिडेट्स के लिए ये है, ठीक है। और फॉर लद्दाख के लिए क्या रहने वाला है, लद्दाख के लिए मेल में यानी मेल के लिए बताऊँ लद्दाख में तो सोलह सौ मीटर यहाँ पर रनिंग है साढ़े छः मिनट में, और फीमेल के लिए आठ सौ मीटर रनिंग है चार मिनट में, ठीक है। ये लद्दाख रीजन के लिए रहने वाली है। और हम आप लोगों को बताएं कि स्पेशल फिजिकल के लिए हम एक वीडियो लेके आने वाले हैं जिसमें आप लोगों को बताया जाएगा स्पेशल जो ट्रेनर है उनके द्वारा कि आप लोगों को किस तरीके से SSC GD यानी कि उसका फिजिकल आप लोगों को ईजिली क्वालिफाई कैसे कर पाओगे, ठीक है। और जिन्होंने पोल में अभी तक हिस्सा नहीं लिया है वो पोल में ज़रूर हिस्सा लें। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद जो भी है कम्युनिटी में जाएं, वहाँ पर आप अपना वोट दें जिससे कि और ज़्यादा क्लेरिफिकेशन यहाँ पर आ सके, ठीक है गाइज। तो मैंने आप लोगों का जो कट ऑफ है फिजिकल के लिए आप लोग तैयारी करना स्टार्ट कर दो, अगर इतने के बीच में आपके नंबर रहने वाले हैं। फिजिकल के लिए ज़रूर तैयारी करना स्टार्ट कर दें। जय हिंद, जय भारत।